हाय एवरीवन, मैं रॉबिन आप सभी को welcome करता हूं हमारी इस नंबर सिस्टम की सीरीज में, जो कि मैं आपके साथ किरण के पीवाईक्यूज की बुक से ले रहा था। बाइलिंगुअल हमारे सवाल होंगे और एक्सप्लेनेशन भी जो मैं आपको दूंगा वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही देने की कोशिश करूंगा। This part will be presented by me, my name is Robin. अभी तक नंबर सिस्टम से हमने एक पार्ट किया था, अब हम कोशिश करेंगे डेली अपनी इस वीडियो को लाने की ज़रूरत समझें। तो चलिए स्टार्ट करेंगे। वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, अपने फ्रेंड के साथ अगर आप शेयर कर सकते हैं तो शेयर भी करना ना भूलिए। देखिए सवाल को पढ़ते हैं, दोनों ही लैंग्वेज में आपको मैंने यहाँ पर सवाल दिए हुए हैं। If n be any natural number then by which largest number, largest number आपसे बोला है, this is always divisible. तो देखिए ऐसी कंडीशन में सबसे पहले आपसे जिस नंबर के बारे में पूछा गया है पहले आप इस नंबर को सिंप्लीफाई कर लीजिए। तो n to the power three minus n को अगर मुझे सिंप्लीफाई करना हो तो मैं आपसे बोल सकता हूं मैं n common ले लूंगा, अंदर हो जाएगा n square minus one. अब इसे अगर मैं और सिंप्लीफाई करूं तो ये मेरा हो जाएगा n, n plus one और n minus one. ये चीज क्लियर है। अब देखिए आपसे पूछा गया लार्जेस्ट नंबर और आपको ये भी रखना है कि n वहां पर नेचुरल नंबर हो, ये डिविजिबल हो। तो उस लार्जेस्ट नंबर को लाने के लिए मुझे ऐसी कंडीशन देखनी पड़ेगी कि मैं n का मान छोटे से छोटा रखूं, तभी मेरे को उसके करीब जाना मिल जाएगा। जैसे कि अगर मैं वन रखूंगा तो ये जीरो हो जाएगा, लेकिन n equal to दो पर मुझे यहाँ पर चेक करना होगा। N equal to दो मैं रखूंगा तो ये कितना हो जाएगा छह, और यहाँ पर आपका ये वैल्यू कितना आ जाएगा सिक्स। तो यानी कि वो लार्जेस्ट नंबर जो होगा वो इसे हमेशा डिविजिबल करेगा, यानी कि by six number this is always divisible. तो यहाँ पर आपका उत्तर क्या हो जाएगा सिक्स, आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है four to the power sixty one, four to the power sixty two, four to the power sixty three divisible होता है किससे? तो मैं आपसे कहता हूं four to the power sixty one आप ले लीजिए कॉमन, तो यहाँ पर वन बचेगा, यहाँ पर आपका फोर बचेगा और यहाँ पर आपका फोर स्क्वायर बचेगा। ये टोटल वैल्यू कितनी आ गई, ये आ गई आपके पास थ्री थर्टीन। तो ये आपके पास जो वैल्यू है ये है thirteen into four to the power sixty one. तो अगर आपसे पूछा जाए कि निम्नलिखित में से किसे विभाज्य है, तो एक ही नंबर आपको यहाँ पर दिख गया थर्टीन, ऑब्वियसली इसे डिवाइड करेगा, तो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा, थर्टीन आया, कितना आएगा ये पाँच हो गया, आठ पाँच तो तेरह होता है ना, ये एक बचा था यहाँ पर और ये यहाँ पर कितना बचा था, हाँ अगर मैं इसको ये करता हूँ तो ये मेरा फोर टू the power ये हो गया यहाँ पर, अच्छा ये सोलह हो गया ना यार, ये इक्कीस आएगा, सॉरी ये इक्कीस आएगा और इक्कीस का मैं डिवीजन करूंगा तो तीन से मेरा यहाँ पर डिवाइड हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर वन मेरा यहाँ पर क्लियर होगा। मैं इसको एट काउंट कर रहा था, ठीक है, ये सिक्सटीन होगा तो इसके लिए सॉरी। नेक्स्ट है if the sum of the digits of any integer lying between सौ और एक हजार के बीच में लाई करती हैं is subtracted from the number, तो रिजल्ट ऑलवेज क्या होगा? तो देखिए ध्यान से समझना है, आपसे बोला गया सौ और एक हजार के बीच में कोई संख्या है, उस संख्या के जो अंक हैं उनका योग। अब उसको अगर मैं उस नंबर में से माइनस करूँ तो वो जो रिजल्ट है वो रिजल्ट हमेशा इनमें से किससे डिविजिबल होगा। तो देखिए मैंने आपके सामने एक संख्या लिखी, हंड्रेड प्लेस पर ये हो गया, टेंथ प्लेस पर ये हो गया और ये आपका यूनिट प्लेस पर हो गया। ये आपका क्या हो गया, ये आपका नंबर हो गया। अगर मैं इनके सम की बात करूं इसके डिजिट्स के, तो ये कितना हो जाएगा, x plus y plus z। अब मैं यहाँ पर आपसे करता हूं इसका इनमें से डिफरेंस, यानी कि ये बोला गया था ना कि जब मैं इनको सब्ट्रैक्ट करता हूं तो मैं इसको माइनस कर देता हूं। तो देखिए मेरे पास क्या आता है, मेरे पास आता है 99x, मेरे पास 99x आएगा प्लस 9y आएगा। अब ये मेरे पास सिर्फ वैल्यू आई है, यहाँ से मैं 9 कॉमन लिख सकता हूँ, तो यहाँ पे आएगा 11x plus Y. अब यहाँ पर अगर बोला जाए कि ये ऑलवेज किससे डिविजिबल होगा, तो ऑब्वियसली आपको यहाँ पर दिख गया कि ये आपका डिविजिबल होगा 9 से। तो आसान था, ये आपको रिजल्ट याद रखना है, स्टैंडर्ड रिजल्ट है, तो ये आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट है, if a number is divisible by both 11 और 13 then it must be necessarily. तो देखिए 11 और 13 क्या है, ये अपने आप में क्या है, एक प्राइम नंबर है, यानी कि रूढ़ी संख्याएं हैं। अब ऑब्वियसली अगर आप किसी प्राइम नंबर का मल्टीप्लीकेशन करेंगे, यानी कि 11 इंटू तेरह का आप मल्टीप्लीकेशन करेंगे, तो यही जरूरत होगी ना फिर आपको डिवाइड करने की। If a number is divisible by both ये नंबर, तो एलसीएम आपका ये आ गया, यानी कि यही पूरा नंबर चाहिएगा आपको डिवाइड करने के लिए। तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन हो जाएगा आपका, थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। If star is a digit such that ये नंबर है, इसको अगर 11 से डिवाइड करना है तो स्टार की वैल्यू क्या होगी, तो 11 की डिविजिबिलिटी आप सभी को पता होगा कि ऑल्टरनेट नंबर्स के सम का डिफरेंस आपको 0 या 11 मिलना चाहिए। तो ये कर लेते हैं, ये कितना हो गया 5 2, तो ये हो गया आपका 7 प्लस स्टार, ठीक है। उसके बाद बाकी का कितना हो गया आपका 8 और 2 12, तो मैं 12 में से इसको घटा देता हूँ, तो ये मुझे देखते हैं कितना मिलता है, उस हिसाब से मुझे देखना होगा। या फिर मैं ये बोल सकता हूँ कि इनका सम इक्वल होना चाहिए, ठीक है, या फिर इसकी वैल्यू मैं जीरो कर दूं, तो ये कितना हो जाएगा, आप इसमें से इसे माइनस कर दीजिए, इसमें से इसे माइनस कर दीजिए, एक्स की वैल्यू आपके पास 5 आ जाएगी, यानी कि ये स्टार की जो वैल्यू होनी चाहिए थी वो कितनी होनी चाहिए, 5 होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर 3 आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने एक 4 डिजिट का नंबर है, उसे फॉर्म किया जाता है जहां पर 2 डिजिट को हम रिपीट करते हैं, जैसे कि 25 25 हो गया, 32 32 हो गया। Any number of this form ये हमेशा किससे डिविजिबल होगा, तो देखिए ये होता है 101 से डिविजिबल। ये रिजल्ट याद रखना है, कैसे मैंने किया है ये मैं आपको समझा देता हूं कि मैंने क्या किया, इन डिजिट्स को रिपीट किया था, ठीक है। तो पहले मैं आपके सामने नंबर बना लेता हूं, जैसे कि देखिए 1000 प्लेस पर आपका मान लीजिए ये आपका हो गया y, ठीक है। अब उसके बाद 100 प्लेस पर आपका हो गया x। अब यही सेम डिजिट यहाँ पर रिपीट हो रहा है, यानी कि 10th place पर भी y आएगा और यहाँ पर आएगा आपका x। अब ये आपकी संख्या है, अगर मैं आपसे कहूं कि भाई यहाँ पर अब इसे सॉल्व कीजिए तो ये कितना हो जाएगा, एक हजार दस वाई, प्लस ये कितना हो जाएगा 101 एक्स। क्या आप यहाँ से 101 कॉमन ले सकते हैं? बिल्कुल ले सकते हैं। तो ये हो जाएगा टेन वाई प्लस एक्स। तो ये बाहर कितना बचा है आपका? 101 बचा है। तो यही वो संख्या है प्राइम नंबर के फॉर्म में जो कि हमेशा आपको यहाँ पर मिलेगी, यानी कि smallest three digit prime number ही वो होगा जो कि ऐसे दो डिजिट के रिपीटेशन की संख्या को डिवाइड कर देता है। नेक्स्ट है इट इज गिवन that ये जो नंबर है ये एग्जैक्टली डिवाइड है, डिवाइड डिविजिबल है एक सर्टेन नंबर से। Which one of the following option is also definitely divisible by the same number? तो मैंने कहा कि भाई एक अगर संख्या है वो इससे डिवाइड हो जाती है तो इनमें से ऑप्शन में से बताएँगे कि वो कौन सी संख्या है जो कि इस नंबर से डिवाइड हो जाएगी। तो मेरे को कोशिश क्या करनी होगी, इन चारों ऑप्शन में से मुझे देखना होगा कि ये जो वैल्यू है ये किसका फैक्टर है। अगर किसी का फैक्टर मुझे पता चल जाएगा तो आसानी मेरे लिए हो जाएगी। तो देखिए पहला ऑप्शन ही मेरे ख्याल से हो जाएगा। आपको मैं इसे सॉल्व करके दिखाता हूं। तो दो की पावर 96 को मैं क्या लिख सकता हूं, दो की पावर 32, इसकी पावर 3 प्लस यहाँ पर हो गया 1 की पावर 3। अब इसे जब आप ओपन करेंगे तो आपके पास क्या आएगा, two to the power thirty two plus one, ये आपका एक फैक्टर आएगा, बाकी दूसरे ब्रैकेट में कुछ होगा। तो ये जो वैल्यू थी जब इससे वो डिवाइड हो रहा था, यानी कि इस वाली वैल्यू में जो कि इसका हम यहाँ पर फॉर्मेशन दिखा रहे हैं, तो ये भी डिवाइड हो जाएगा क्योंकि इसमें हमें ये मिल गया। तो इसी वजह से मेरा पहला ऑप्शन यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है greatest whole number by which the expression, ये जो दिया गया है is divisible by every natural number. तो देखिए पहला जो हमने सवाल किया था सेम उसी तरीके का है। मैं पहले आपसे कहता हूं कि भाई एन की वैल्यू आप यहाँ पर एक रखिए, एक रखेंगे तो कितना हो गया छह ग्यारह सत्रह, ये आपका अठारह और छह चौबीस, चौबीस यानी कि ये आपका आएगा कितना फोर्टी एट वैल्यू आ जाएगी। अब एन की वैल्यू आप रखकर देखिए दो, एन की वैल्यू आप जब आप दो रखेंगे तो कितना हो जाएगा, वो आपका हो जाएगा सोलह, उसके बाद ये कितना हो जाएगा फोर्टी एट, उसके बाद ये कितना हो जाएगा फोर्टी फोर प्लस ट्वेल्व और प्लस है आपका ट्वेंटी फोर। सम कीजिए, ये आपका कितना हो गया सिक्सटी फोर और सिक्सटी फोर, सिक्सटी एट, एक सौ आठ, बारह, ये आपका हो जाएगा एक सौ चवालीस, वन फोर्टी फोर। जब ये नंबर आपका एक सौ चवालीस आ गया, N number N equal to one पे फोर्टी एट आया था, एन इक्वल टू टू पे वन फोर्टी फोर आता है। तो देखिए अगर मैं यहाँ पर देखूं तो इसमें भी आपका फोर्टी एट छुपा हुआ है ना, अगर मैं इसे थ्री टाइम कर दूं तो यानी कि फोर्टी एट कॉमन वैल्यू है। तो ये मैं कह सकता हूं कि ये जो वैल्यू होगी ये हमेशा विभाजित होगी फोर्टी एट से, यही हमें निकालना था यहाँ पर। नेक्स्ट है how many numbers between हजार और पांच हजार एग्जैक्टली डिविजिबल है दो सौ पच्चीस के। तो देखिए हम पहले इसको डिवाइड करके देखेंगे कि जो हमारे पास क्वोशेंट आ रहा है यानी कि भागफल आ रहा है वो कितना है, फिर पांच हजार को दो सौ पच्चीस से करके देखेंगे क्वोशेंट कितना आ रहा है, फिर उसके बाद इनके क्वोशेंट के बीच का डिफरेंस लिख लेंगे कि कितने नंबर आपको वहां से मिल जाते हैं। तो देखिए एक हजार को दो सौ पच्चीस से डिवाइड करेंगे तो लगभग कितना आपके पास भागफल बचेगा, लगभग आपके पास बचेगा चार। ठीक है, जब पांच हजार को मैं दो सौ पच्चीस से करूंगा तो ये दो बार जाएगा और ये आपका कितना बाईस लगभग 22 आपका यहाँ से क्वोशंट आ जाएगा, यानी कि भागफल। अब देखिए आपको अगर इनके बीच के नंबर बताने हैं तो बस आप इनके दोनों का डिफरेंस निकाल लीजिए। तो डिफरेंस कितना है इनके बीच का, 18, यानी कि 18 नंबर होंगे जो कि 1000 और 5000 के बीच में होंगे, जो कि एग्जैक्टली डिविजिबल होंगे 225 से। तो याद रखना है ये इसका आपका इस तरीके से आंसर निकलता है। नेक्स्ट है find the largest number which exactly divides every number of the form this when n is a natural number greater than 2। तो देखिए पहले आप इसको कर लीजिए सिंप्लीफाई, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था। तो ये आपका आ जाएगा n, n minus one, n plus one और ये साथ में क्या है n minus two. अब देखिए मुझे देखना था वो लार्जेस्ट नंबर, तो लार्जेस्ट नंबर लेने के लिए मैं n को रखूंगा सबसे कम, क्योंकि अगर मैं ज्यादा करूंगा तो वो वैल्यू कहीं ना कहीं और बढ़ जाएगी, ये वाली आपकी जो वैल्यू आपको फिर लार्जेस्ट नंबर नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर n equal to to नहीं, n equal to three मुझे रखना पड़ेगा। n equal to three पे ये मेरा 1 हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा 4 हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा 2 हो जाएगा और ये मेरा 3 हो गया, यानी कि कितना हो गया ये 8 और ये आपका आ गया 24, यानी कि वो जो संख्या है वो आपकी 24 होगी लार्जेस्ट नंबर, जो कि इस नंबर को आपका कंप्लीटली डिवाइड करेगी जब आप n को नेचुरल नंबर लेते हैं। नेक्स्ट है which of the following numbers will exactly divide ये नंबर को, जहां पर दो नंबर को बार बार रिपीट किया जा रहा है। तो देखिए अभी जब मैंने आपसे पहले रिपीट करके बताया था कि भाई एक्स वाई एक्स वाई करके अगर कुछ नंबर होता है तो वो हमेशा डिवाइड करा जाता है 101 के द्वारा, ये आपको पता था। लेकिन जब X Y X Y X Y हो जाएगा तो बस आपको यहाँ पर ज्यादा समझने की जरूरत नहीं होगी, वो कितना हो जाएगा 1 0 1 0 1, ये आपका आंसर होगा। करना कैसे है, वही है जैसे कि अगर मैं आपसे 10,000 प्लेस की बात करूं तो एक्स वाई के साथ कर लेते हैं, ये मैंने आपका कर लिया 1000, ठीक है। अब एक्स वाई और मैंने ले लिया, ये मैंने इसको 100 प्लेस बना दिया, अब लास्ट में मेरा आ गया एक्स वाई। सिंप्लीफाई कर लीजिए, लास्ट में कॉमन आपको ये मिलेगा, ऑप्शन नंबर 2 आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। ये आपको नंबर दिया गया है, अगर मैं इस नंबर को 77 से डिवाइड कर दूं तो किसके बराबर होगा, ये तो आसान है, इसमें तो ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। फोर्थ ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला दिया गया है, अगर ये नंबर है, अगर इसे इसमें ऐड किया जाए then इसको सब्ट्रैक्ट किया जाए उनके सम में से, तो जो रिजल्ट है वो किससे डिविजिबल नहीं होगा। ये मतलब वही है, सम करिए फिर घटाइए। तो अगर मैं इन दोनों नंबर को सम करूं तो ये कितना आ जाएगा, लगभग ये मेरे पास आ जाएगा, अ, 7 और 9 कितना हो गया 16, 1 6 4 10 हो गया, 1 बचा 10 और 3 13 हो गया, आपका 1 बचा 4 5 हो गया आपका 9। अब इसमें से आप माइनस कर दीजिए 7062 को, ये आपका कितना आ जाएगा, ये आपका आ जाएगा 2244।
बाईस चौवालीस आ जाएगा। अब इस बाईस चौवालीस को आप डिविजिबल करके देख लीजिए कि इनमें से कौन सा डिविजिबिलिटी नहीं देता है इसके साथ। तो देखिए, देखकर ही आप बता सकते हैं कि इनमें से आपका कौन सा आंसर होने वाला है। तो पहले आप चार से एक बार डिवाइड करके देख लीजिए, तो चार से हो रहा है बिल्कुल, तो ये तो आंसर नहीं होगा। तीन से डिवाइड करके देखिए, तीन से भी डिवाइड हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा, सम आठ और बिल्कुल ये भी नहीं होगा आंसर। सात से करके देख लीजिए, ये हो गया इक्कीस, दो, सात, यानी कि यहाँ पर आपका इससे डिवाइड नहीं होगा, ग्यारह से भी हो जाएगा, चार और दो छह, चार और दो छह, यानी कि सम जीरो आता है, तो ये भी डिवाइड नहीं करेगा, यानी कि सात आपका यहाँ से आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है the least number which must be added to the greatest number of four digit in order to the sum may be exactly divisible by 307। सवाल को ध्यान से समझना है, आपको बोला गया 307, यानी कि the least number which must be added, which must be added greatest number चार डिजिट का, ताकि उसका सम जो है वो डिविजिबल हो एग्जैक्टली 307 से। तो पहले भी किसी नंबर को अगर मुझे 307 से डिविजिबल करना है तो पहले मुझे करना होगा उसमें मल्टीप्लाई, ये चीज क्लियर। अब मुझे बनाना है क्या इसे चार डिजिट का नंबर, तो चार डिजिट का नंबर बनाने के लिए आप देख लीजिए कि किसका मैं मल्टीप्लाई कर दूं इसमें, एक एक करके आप देख लेंगे ना, जैसे आप बत्तीस को देखेंगे ना तो बत्तीस का जब यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वैल्यू जो पहुंच जाएगी ये पहुंच जाएगी आपकी nine eight two four something. आप चेक कर लीजिए, ऑप्शन के थ्रू ही हमें करना था। तो अगर मैं इसे कितना करता हूँ, ये चार डिजिट का नंबर बन गया, लेकिन 307 में मैं 33 का मल्टीप्लाई करता हूँ, अगर 33 का करूंगा तो कितना हो जाएगा 10131। और अगर मैं देखूं कि भाई दोनों के बीच में डिफरेंस कितना है, दोनों के बीच में डिफरेंस कितने का आ रहा है, ये आपका 131 हो गया, यहाँ पर आपका कितना हो जाएगा, ये आपका हो गया 132, ठीक है, 132 ही होगा ना, ये आपका आ जाएगा, नहीं इसमें से थोड़ी ना माइनस करना है, मेरा चार डिजिट का हाईएस्ट नंबर कितना है 9999, इनके बीच में डिफरेंस कितना है 132 का, यानी कि 132 आपको करना था। देखिए ये जो नंबर है ना, इसने आपको आइडिया दे दिया कि आपको पहुंचना कहाँ था, ठीक है। तो आपसे पूछा गया गया the least number which must be added to the greatest number of four digits, greatest number of four digits आपका हो गया 9999, ठीक है। अब उस फोर डिजिट के नंबर में एग्जैक्टली डिविजिबिलिटी मुझे 307 की बता दी थी, तो जब मैंने 32 का मल्टीप्लिकेशन करके देखा तो मैं यहाँ पहुंच गया। तो ऑब्वियसली मैं एक बार चाहूंगा कि मैं 9999 के ऊपर पहुंच जाऊं, तभी मैं बता पाऊंगा कि इसमें मुझे क्या ऐड करना पड़ेगा। तो इसलिए मैंने 33 का मल्टीप्लाई करके ये मिला और इसके और इसके बीच का डिफरेंस मुझे 132 मिला, तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा 132 मेरा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है मेरा for any integral value of n, ये जो है when divided by 3 वो लीव करेगा रिमाइंडर क्या, ये आपको यहाँ पर बताना है। तो देखिए एक्सप्रेशन आपके सामने है। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, आप इसको थोड़ा ओपन करके देख लीजिए कि भाई ओपन करके क्या क्या चीजें आपको मिलती हैं। तो मैं इसको लिख लेता हूँ three to the power two n plus nine n और प्लस मैंने इसे कर लिया थ्री और दो मैंने कर दिया अलग, यहाँ पर पांच था मैंने इसमें से दो निकाल दिया अलग। अब देखिए एक चीज बताएंगे कि यहाँ पर जब मैं डिवाइड कर रहा था इसे थ्री से, तो ये भी तीन से डिवाइड हो जाएगा, ये भी डिवाइड हो जाएगा, ये भी डिवाइड हो जाएगा, यानी कि बचेगा क्या, ये वाला नंबर जो मैंने अलग किया है। इस तीन को अलग करने का तरीका ही यही था, क्योंकि मुझे यहाँ पर दिख रहा था कि भाई तीन यहाँ भी डिवाइड कर देगा, यहाँ भी कर देगा, बस यहाँ पर मुझे एडजस्ट करना था, जो कि प्लस टू करके मुझे बता दिया कि मेरा जो शेषफल रहेगा वो कितना रहेगा, दो रहेगा। नेक्स्ट आपके सामने if a certain number of two digits is divided by the sum of its digits, quotient आता है आपके पास छह और रिमाइंडर आता है आपके पास तीन। If the digits को अगर मैं रिवर्स कर दूं और जो रिजल्टिंग नंबर है उसको डिवाइड करूं, सम ऑफ the digit से जो क्वोशंट आएगा वो आएगा चार और जो रिमाइंडर आएगा नौ। सम ऑफ the digits मुझे उस नंबर का बताना है। तो देखिए पहली कंडीशन थी, तो पहली कंडीशन में मैंने मान लिया कि मेरे पास जो भाई नंबर है ना वो है ten x plus y. Okay, अब ऐसी कंडीशन में आपको पता है जो आपका डिविडेंड होता है, डिविडेंड आपका हमेशा क्या होता है, जो आपका डिविजर होता है, डिविजर उसके साथ मल्टीप्लिकेशन होता है क्वोशंट का और प्लस मैं क्या करता हूं इसमें रिमाइंडर। ये क्वेश्चन सभी को पता होगी। अब ऐसा अगर मैं करूंगा तो मुझे क्या बोला गया, ये जो नंबर है डिविजर मेरा कितना है टेन एक्स, यानी कि डिविडेंड, सॉरी डिविडेंड मेरा क्या है टेन एक्स प्लस वाई। जब मैं इसे डिवाइड करता हूं तो मुझे क्वोशंट कितना मिलता है छह, और डिवाइड कैसे कर रहा था मैं उसके सम ऑफ डिजिट से, और रिमाइंडर मेरा कितना आया था तीन। इसे सिंप्लीफाई कर लूंगा, सिंप्लीफाई करके मेरा लगभग लगभग कितना आ जाएगा, ये फोर एक्स आ जाएगा ना, four x minus five y equals to कितना हो जाएगा तीन। ये मेरा पहला इक्वेशन बन गया। दूसरी इक्वेशन में भी मुझे ऐसा ही कुछ करना होगा कि भाई जब मैंने रिवर्स कर दिया तो टेन वाई प्लस एक्स मेरा हो गया क्या डिविडेंड, उसके बाद डिविजर क्या था मेरा, उनका सम ऑफ डिजिट्स था, और मेरे पास रिमाइंडर कितना आता है चार, यानी कि फोर एक्स प्लस वाई, और मेरे पास रिमाइंडर कितना होता है नाइन। इसको सिंप्लीफाई करूंगा तो मेरे पास क्या इक्वेशन आ जाएगा, ये आ जाएगा two y minus x equals to three. ये मेरे पास दूसरा इक्वेशन आ गया। अब ये दो इक्वेशन है, एक्स और वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वाई की वैल्यू तो देखिए यहाँ पर देखकर ही पता चल जाएगा, ये लगभग आपकी पांच आ जाएगी, और एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपके यहाँ पर से सात। तो ये दो नंबर आ जाएंगे। अब सम देख लीजिए, सम कितना हो गया पांच और सात बारह, यानी कि यहाँ पर आपका तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। बस वही थी, ये इक्वेशन आपको पता होनी चाहिए, ये इक्वेशन आपको पता है, दो इक्वेशन बन जाएंगे, सिंप्लीफाई करके एक्स वाई की वैल्यू निकाल के आप चीजों को कर पाएंगे। आखिरी सवाल है सेशन का, a number when divided by सत्ताईस छत्तीस छोड़ता है वो एक रिमाइंडर पचहत्तर। सेम नंबर को अगर मैं डिवाइड करूं चौबीस से तो रिमाइंडर क्या आएगा, देखिए आसान है। ऐसे आपको क्या करना है, आपको नंबर दिया गया सत्ताईस छत्तीस, ठीक है। अब इसमें क्या किया आपने, जब डिवाइड किया किससे, सेम नंबर को आप डिवाइड करेंगे जब 24 से, तो जब आप इसे 24 से डिवाइड कर लीजिए पहले, तो ये कितना आ जाएगा, लगभग लगभग आपका एक बचेगा और उसके बाद एक और ये फोर, यही मेरे ख्याल से आपका वो हो जाएगा जो आपका यहाँ से निकल कर आता है, ठीक है, रिमाइंडर। अब उसके बाद यहाँ पर जो मेरा डिवीजर है उसमें मैं मल्टीपल देखूंगा, सेकंड डिवीजर की वो कितनी है वो मुझे देखना होगा। तो अगर मैं यहाँ पर पिछहत्तर की बात करता हूँ कि भाई लीव्स रिमाइंडर पिछहत्तर, तो इस पिछहत्तर को डिवाइड करके देख लीजिए, ये तो इसका पूरा पूरा चला गया 114 बार। अगर ये पूरा चला गया तो अगर इसमें मैं पिछहत्तर के हिसाब से देखता तो 24 से डिवाइड करके देखूंगा कितना आएगा, 24 से तीन बार चला जाएगा, बहत्तर आएगा। बहत्तर में अगर इसे माइनस कर दूं तो मेरे पास रिमाइंडर कितना आएगा, तीन आएगा, यानी कि यहाँ से मेरा ऑप्शन नंबर <clears throat> दो करेक्ट हो जाएगा। तो ये थी वीडियो आपके लिए, I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए। telegram, Instagram सभी लिंक आप ज्वाइन कर सकते हैं पीडीएफ वगैरह के लिए। नेक्स्ट पार्ट में मिलते हैं, अपना ख्याल रखिए, take care, bye bye, thank you.